हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। Welcome to Divyavlogandfood। और आज मैं आप लोग के साथ एक और नई व्रत की recipe lekr aai hu, जो बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है 10 से 12 स्मॉल साइज़ के पोटैटोज़। इसको मैंने बॉयल कर लिया है और इसको हम पील कर लेंगे, छील लेंगे। इस तरह से इसके छिलके उतार लेंगे। आप चाहें तो इसमें आप टूथपिक से इसमें छेद भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नहीं कर रही हूँ। तो देखिए हमारे सारे आलू को हमने छील लिया है। अब हम एक सिरप तैयार करेंगे जो कि गुड़ से तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे गुड़ ले लिया है और गुड़ में मैं ऐड कर दूँगी हॉट वाटर। गर्म पानी हम इसमें डालेंगे ताकि हमारा गुड़ जो है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। इसको मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो आलू को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, उसमें ले लिया है जीरा, हाफ टेबल स्पून के करीब मैंने लिया है घी। इसको घी में ही फ्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। और इसमें हम आलू को रोस्ट करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और ये recipe किन के घरों में बनाई जाती है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और कैसी लगती है ये भी बताएं आप मुझे। हमने इसको ट्राई किया था, बहुत ही डिलीशियस बना था फ्रेंड्स। आप भी इसको ज़रूर बनाएं इस व्रत में, हर व्रत में भी बना सकते हैं आप इसको। और ये नए आलू के साथ ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इस तरह से हम इसको रोस्ट करेंगे, ब्राउन होने तक हम इसको रोस्ट करेंगे। और हमें इसे रेगुलर चलाते रहना है, नहीं तो एक तरफ से हमारा ब्राउन हो जाएगा, एक तरफ से कच्चा रह जाएगा, क्रस्ट नहीं आएगा। तो देख सकते हैं इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है, आप देख सकते हैं। इसी स्टेज पे हम इसमें जो हमने सिरप बनाया था वो हम ऐड कर देंगे। छन्नी से हमें छान कर ही यूज करना है, क्योंकि गुड़ में बहुत सारी चीज़ें होती है, इसलिए खरपतवार होते हैं, तो हम इसको छान कर ही डालेंगे। और इसे हमें 5 से 7 मिनट तक पकाना है, बिल्कुल बॉइल्ड करना है हाई फ्लेम पे। हाई टू मीडियम फ्लेम आप रख सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारा जो आलू है वो अच्छी तरह से एब्जॉर्ब करने लगा है सिरप को, गुड़ सिरप को। और ये बहुत ही टेस्टी बना था फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे सपोर्ट करें। तो देख सकते हैं इस स्टेज पे हम इसको उतार लेंगे और इसको गर्म ही सर्व करें। अगर आप चाहते हैं इसमें मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मिल्क आपको जब गुड़ बिल्कुल ठंडा हो जाए तब ऐड कर सकते हैं, नहीं तो हमारा जो गुड़ है वो फट जाएगा मिल्क। इस तरह से हम इसको सर्व कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आया है। Thanks for watching.